हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे कि Redmi में हॉटस्पॉट सेटिंग कैसे करें। यहां पर हम आपको हर चीज़ बताने वाले हैं कि उसको चालू कैसे करें, पासवर्ड कैसे देखें, पासवर्ड कैसे चेंज करें, नाम कैसे चेंज करें। इसके अलावा सारी सेटिंग हम आपको उसमें बताने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके लिए आपको जाना पड़ेगा फ़ोन की सेटिंग में। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जहां से आप हॉटस्पॉट के पेज पे पहुंच सकते हो। तो सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा पोर्टेबल हॉटस्पॉट। ये आपका जहाँ पर भी है देख लीजिए, शायद आपका कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर हो सकता है। तो यहाँ पे आप इसे ढूंढ लीजिए और इसे ओपन करिए, आप इस पेज पे पहुँच जाओगे। पर अगर आप इस पेज पे नहीं पहुँच पा रहे हो तो आप अपने नोटिफिकेशन बार को नीचे करें। यहाँ पे आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन बार के जो ऑप्शन होते हैं, जहाँ पे वाईफाई या नेट आप चालू कर सकते हो। यहाँ पे देखिए हॉटस्पॉट भी है, तो उसको आप लॉन्ग प्रेस करें, यानी दबाए रखिए, छोड़ना नहीं है, और आप उसी पेज पे पहुँच जाओगे। सबसे पहले इसे आप यहाँ से चालू कर सकते हो, शायद आपने चालू कर लिया होगा। सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट पे जाके आप इसका नाम देख सकते हो। देखिए यहाँ पे नाम है एस एस I D, ये इसका नाम है। ये रहा इसका पासवर्ड। यहाँ पे इस पर क्लिक करके आप इसका पासवर्ड देख सकते हो। आपके में अलग होगा, मेरे में अलग है। इसे आप चेंज भी कर सकते हो और आपको दोबारा आठ नंबर का ही पासवर्ड डालना पड़ेगा। सिक्योरिटी में आप ये देख लीजिए, आपको W P A to personal करना है। डिवाइस आइडेंटिफिकेशन में पोर्टेबल हॉटस्पॉट करना है। आप डिफ़ॉल्ट भी कर सकते हैं और हाइड एस एस डी पे आप करोगे तो आप इसे हाइड भी कर सकते हो। पर मेरे हिसाब से आप जैसे सेटिंग देख रहे हो वैसे करिए और राइट पे क्लिक करिए। यहाँ से आप इसका क्यू आर कोड चेक कर सकते हो। क्यू आर कोड क्या है, आपका अलग होगा, मेरा अलग है। इसके आप लिमिट सेट कर सकते हो कि जैसे कोई दूसरा व्यक्ति आपका हॉटस्पॉट यूज़ कर रहा है तो वो कितना इस्तेमाल कर सकें। यहाँ से आप इसे बंद रखिए हॉटस्पॉट, यहाँ पे इसे बंद रखिए, ये ज़रूरी है। मान लीजिए कोई आपके हॉटस्पॉट से कनेक्ट नहीं होता है तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, फिर आपको इसे दोबारा ऑन करना पड़ेगा। इसके अलावा और भी चीज़ें हैं जो काम की नहीं है, पर हमारा जो ये काम का था मैंने आपको बता दिया है। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करिए और वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक ज़रूर करिए।